नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। उम्मीद करती हूँ आप सब खुश होंगे। इस सवाल का जवाब तब दीजिएगा जब आप सब सच में खुश हों, क्योंकि आजकल चेहरे पे खुशी और दिल में खुशी में बहुत फ़र्क होता है। कई बार हम ऊपर से मुस्कुरा रहे होते हैं, लेकिन हम अंदर से दिल से कितना रोते हैं, हमारी तकलीफ़ क्या है, ये कई बार हम किसी को जाहिर नहीं कर पाते, क्योंकि कई दर्द ऐसे होते हैं तो जो ना कहे जाते हैं ना सहे जाते हैं। जिनकी जो जिक्र है वो हम किसी से नहीं कर सकते, लेकिन उनकी तकलीफ़ इतनी असहनीय होती है कि वो हम सह भी नहीं पाते, और ऐसे में कई लोग कुछ गलत कदम उठा लेते हैं। तो आपको उस गलत कदम से बचाने के लिए आज हम आए हैं। आपके लिए एक ऐसा तरीका लाए हैं जिसको अपनाकर आप जो है वो उस गलत कदम को उठाने से बच जाएंगे और अपनी ज़िंदगी में खुशियों को वापस ले आएंगे। तो आइए बताते हैं वो तरीका क्या है, और वो तरीका है वशीकरण का तरीका। आप अपनी ज़िंदगी में दुखी कब होते हैं? जब कोई व्यक्ति आपसे दूर चला जाता है, वो व्यक्ति जिसका आपके जीवन पर गहरा प्रभाव है, जिसके होने से आपकी सुबह होती है, जिसके होने से आपकी शाम होती है, जिसे देखकर आपके चेहरे पे खुशी आती है। अगर वो व्यक्ति आपसे दूर चला जाए तो मन करता है कि अब ज़िंदगी में कुछ नहीं बचा। तो इसी तरह अपनी खुशियों को, उस व्यक्ति को अपनी ज़िंदगी में वापस लाने के लिए आपको क्या करना है, आइए मैं बताती हूँ एक सरल विधि के साथ। ये वशीकरण बहुत प्रचंड है, इसलिए बहुत सोच समझ के इस विधि को कीजिएगा। और इसके लिए आपको सिर्फ उस व्यक्ति की फोटो और कपूर, जी हाँ, ये दो चीज़ें, फोटो और कपूर, इसके माध्यम से आप उस व्यक्ति को अपने वश में कर सकते हैं। तो आइए बताते हैं कि आखिर वो विधि क्या है जिसके माध्यम से आप किसी व्यक्ति को अपने वश में कर सकते हैं। तो आपको ये फ़ोटो लेनी है और ये कपूर लेना है। आपको इस फोटो के पीछे ब्लैक मार्कर की सहायता से मंत्र लिखना है। आइए बताते हैं मंत्र क्या है। मंत्र है ओम नमो ह्रीं क्रूम मम वश्यम भवंती। ओम नमो ह्रीं क्रूम मम वश्यम भवंती। इस मंत्र को आपको इस फोटो पे लिखना है। इस तरह आपको मंत्र फोटो पर लिखना है। फोटो पर जब आप मंत्र लिख देंगे तो इस फोटो को आपको चार बार फोल्ड करना है। ये देखिए, इस तरह इस तरह आपको इस फोटो को चार बार फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद तीन घंटे तक इस फोटो को आपको अपने पास रखना है। अपने पास मतलब आप इसे सिर्फ अपने पास ही रखिएगा, ये नहीं कि आपने कहीं भी इसे रख दिया, लेकिन इस फोटो को जब आप अपने पास रखेंगे तभी ये वशीकरण होगा। और उसके बाद आपको कपूर के माध्यम से इस फोटो को जला देना है।
जी हाँ, इस तरह जलाइएगा कि कोई आसपास आपको ना देखे ये विधि करते वक्त। जब आप ये फोटो जला दें उसके बाद इसकी राख को आप ले जाकर पानी में बहा दीजिएगा और पानी में बहाने के बाद जैसे ही आप घर लौटेंगे आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा, क्योंकि जो मंत्र मैंने आपको बताया है बहुत शक्तिशाली है। तो इस बात का ध्यान रखें कि विधि का प्रयोग तभी कीजिएगा तब आप पूरी तरह श्योर हो कि आपको उस व्यक्ति को अपनी तरफ आकर्षित करना है, उस व्यक्ति को अपने वश में करना है। इस बात का ध्यान रखिएगा, तभी विधि का प्रयोग कीजिएगा और आपको इस विधि को सही प्रकार से करना है, इसका भी ध्यान रखिएगा। और दर्शकों, कोई समस्या है, कोई परेशानी है जिसका समाधान आपको नहीं मिल रहा, तो आपको क्या करना है, आपको दिए गए नंबर पर गुरु माता को कॉल करना है और गुरु माता से अपनी समस्या का समाधान करवाना है। जी हाँ, क्योंकि गुरु माता के पास आपकी हर समस्या का समाधान है, तो समय बर्बाद ना करें, कॉल करें, गुरु माता से बात करें, अपनी समस्या का समाधान करें और अपनी को परेशानियों से बाहर निकालें, खुद को एक खुशहाली भरी जिंदगी दें। इसके साथ मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी।